नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DriveSpark Hindi के एक नए वीडियो में। कार निर्माता कंपनी रेनॉल्ट इंडिया ने व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी के तहत अपने ग्राहकों को लाभ देने की घोषणा की है। हाल ही में रेनॉल्ट इंडिया ने महिंद्रा की रिसाइकलिंग फर्म की सहायता से रिलाइव स्क्रैपिंग प्रोग्राम शुरू किया है। इसके तहत कंपनी पुरानी कार स्क्रैप करने वाले ग्राहकों को नई कारों की खरीद पर छूट प्रदान करेगी। रेनॉल्ट ने इस ऑफर को ट्राइबर, क्विड और डस्टर के लिए लागू किया है। फिलहाल इस सुविधा को केवल दिल्ली एनसीआर, चेन्नई, मुंबई, पुणे और बैंगलोर में लागू किया गया है। बता दें कि रेनॉल्ट की नई कार पर मिलने वाले डिस्काउंट्स के साथ पुरानी कार को स्क्रैप करने पर अलग से छूट दी जाएगी। यही नहीं, अगर ग्राहक अपनी बाइक या स्कूटर भी स्क्रैप करना चाहते हैं तो रेनॉल्ट बदले में नई कारों पर छूट देगी। आपको बता दें कि स्क्रैपेज पॉलिसी के तहत पुराने वाहनों को स्क्रैप करने पर केंद्र सरकार नए वाहनों पर चार से छह प्रतिशत की छूट देती है, जबकि वाहन कंपनियों को पांच प्रतिशत का अतिरिक्त डिस्काउंट देना पड़ता है। स्क्रैपेज पॉलिसी के तहत नए वाहन पर मिलने वाला लाभ उसकी कीमत और स्क्रैप होने वाले वाहन के स्क्रैपिंग रेट पर निर्भर करता है। बता दें कि स्क्रैपेज पॉलिसी के तहत 20 साल से ज्यादा पुराने प्राइवेट वाहन और 15 साल से ज्यादा पुराने कमर्शियल वाहनों को स्क्रैप किया जाएगा। नई स्क्रैपेज पॉलिसी से पुराने धातु की रिसाइकलिंग, वायु प्रदूषण में कमी, वाहनों की अधिक फ्यूल इफिशियंसी के कारण तेल आयात में कमी और निवेश को बढ़ाने में मदद मिलेगी। वाहन स्क्रैपेज पॉलिसी से देश में वाहन निर्माताओं का कारोबार 30 प्रतिशत तक बढ़कर 10 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है, जो कि अभी 4.5 लाख करोड़ रुपए का है। वाहन स्क्रैपिंग पॉलिसी के तहत सरकार पुराने और अधिक प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों को चिन्हित कर ग्रीन टैक्स भी लगाएगी। वाहनों का तय समय पर पॉल्यूशन टेस्ट करना अनिवार्य किया जाएगा। इसके लिए सरकार प्राइवेट पार्टनर्स की मदद से देश भर में स्वचालित टेस्ट सेंटर खोल रही है। स्क्रैपिंग नीति के आने से देश में नए रोजगार भी पैदा होंगे। केंद्र सरकार स्क्रैपिंग नीति के तहत दस हजार करोड़ रुपए का निवेश करने की योजना पर काम कर रही है, जिससे पचास हजार लोगों को नौकरियां मिलेंगी। इस नीति के तहत लगभग एक करोड़ पुराने भारी, मध्यम और हल्के वाहनों को स्क्रैप किया जाएगा। तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ऑटो जगत से जुड़ी और भी ताजा जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बने रहें DriveSpark Hindi के साथ।